के टू करके कश्मीर के बाहर आतंकी हमले करता रहेगा तो ऐसे आतंकी हमला करने वाले दूस्त देश से कौन बात करता है दुनिया में किसी ने जो है आपको द्यानों का लीविया ने सिर्फ एक बार प्लेन अपरन किया था फ्रांस का लीविया उस्टाइन कर दिया कि नहीं लौर्थ कुरिया से लोग्चों नहीं बातचीत करते हैं कारण के आपके बात को सब्सक्राइब करने को तयार है लेकिन उनकी बात को भी सुनिये इन्हों ने कहां कि ये बाइलेटरल टॉक्स पाकिस्तान से नहीं करते हैं दो हजार बीस में इन्हों ने बाइलेटरल टॉक्स प्रॉपरली बाकिस्तान के साथ दुबाई में बैठके की थी और एक टॉक्स की बातचीत को बाइलेटरल नहीं कहते हैं थोड़ा पढ़ लिखकर आया करिए इतनी समझदारी तो आप रख दिखाईए थोड़ा पढ़ तो डालिखा करिए इफ जांच थोड़ा पढ़ने लिखने से ग्यांवर्धन होता है ज्यांवर्धन होने से तरक पढ़ते हैं जाए प्लिव लिजे अक बार इस में पूरा मैं को देमोक्रेटिक ली इतना हग देता ही हूं मैं कोई पाकिस्तानी थोड़े हूं को देमोक्रेशिम विश्वास नहीं रखता इफ्रा तेखे यह कहते हैं कि उन्होंने बाइलेटरल बातचीत नहीं की इन्होंने 2020 में बाज़पा की सरकार ने एक्स्टेंडड बातचीत की पाकिस्तान के साथ जिसमें मल्टिपल राउंड लेकि जब यही बातचीत बन जाते हैं यही दस बार कहने से कुछ होना जाना नहीं इफ्रा जान एक सेकंड आपने अराम से बोला था बीजेपी की सरकार क परेशन यह है कि अपने लोगों को के लिए वोट करते हैं उनको जूट बोल चुकी है नहीं होगा यह पिछले तेवीश चोवीश मिनट में यही आप यही रख रही हैं एक रट्टा लगाए बैटी है वो अपनी बात को रखना चाह रहे हैं सुन लीजे 30 सेकंड सुन को चलेगा इंकर का नया नियम है कि मैं लिए आप लगातार इंटरॉप कर रहे हैं उनको बोलने निया रहे 30 सेकंड तो सुनिये एक बार 30 सेकंड तो सुनिये आरे उनको सुना मैंने 24 मिनट सुन रहा हूं मैं जी जवाब देंगे इन्होंने कहां इफराब 30 सेकंड बोलिए और फिर मैं प्रेम शुकला जी से आपकी बातों का जवाब लोंगी बोलिए कहते हैं जम्मू और कश्मीर जो है विकास की मुख्यधारा पै निकल चुका है तो 2010 में हमारे यहां बेरोजगारी तीन प्रतीशत की अभी बेरोजगारी 22% है यह CMIE का डेटा है जहां पे तीन प्रतीशत से 22% तक बेरोजगारी जाएगी वो विकास की दारा पे है या वो डेस्ट्रक्शन की दारा पे है आप जम्मू और कश्मीर का इन्होंने वही किया जो इन्होंने पूरी इंडिया की एक अच्छी खासी ए जम्मू कश्मीर में क्या रहिए वो शायद नहीं सुना था जो केंद्र सरकार की उपलब्दिया थी शायद उसी पर शहजाद कुछ कहना चाहते हैं शायद देखें मुझे एक बात समझ में नहीं आती एक सेकंड इफरा एक एक करके बात करते हैं आपने एक बात रखांए और आपने एक तर्क रखा मेरी बात भी सुन लिजिये एक सेकेंड, इफरा जी, इफरा जी, सुन लिजीए, इफरा जी कहती है अभी बहुत unemployment जम्मू कश्मीर में आ चुका है, पहले सारा कुछ नॉनमल था, तो अगर पहले सारा कुछ नॉनमल था तो ये पत्थर बाज क्यों पत्तर पेक रहे थे? ये वही कहते थे कि बहुत unemployment है इसलिए पत्थर पेक रहे हैं, मतलब की वो ideological था, मतलब आज इनको मानना चाहिए कि जो पत्थर उस समय पेक रहे थे, जो आज नहीं पेक रहे हैं, 90 फीसद से कम हो चुका है पत्थरबाजी, वो ideology की वज़े से था, वो एक विचारधारा की वज़े से था, ये पहले इनको मान लेना चाहिए unemployment पे बात कर रहे हैं, तो दूसरी बात मैं इनसे पूछना चाहता हूँ, कि आप बताईए, आपको बात करनी है, पाकिस्तान की जनता से करे, पाकिस्तान में बात करने लाइक है कोई, हाँ, Unilateral, Multilateral, Bilateral, Trilateral, एक बात होगी कि पाकिस्तान अपनी जमीन को अगर इंडिया के खिलाफ इस्तमाल करेगा, तो सर्जिकल स्ट्राइक भी होगा, बाला कोट ऐस्ट्राइक भी होगा और आगे जाके और भी चीजे होंगी क्योंकि ये मनमोहन सिंग की सरकार नहीं है कि 26 गारा करके चले गए और हमने MFN स्टेटस भी नहीं हटाया ये सरकार वो सरकार है कि अगर एक दोगे तो हम सामने आपको उसका मूत और जवाब देंगे और कश्मीर के विशे में भी बहुत क्लियर है कि अगर खीर मागोगे तो हम आपको चावल मागोगे खीर देंगे कश्मीर मागोगे तो चीर देंगे ये बड़ा क्लियर कट लाइन है अब किसी को बुरा लगे तो उनकी प्रॉब्लम है शहजाद को आपने सुना वो ही कह रहे हैं कि चलिए एक बात को मान लेते हैं ये पाकिसान से बात होनी चाहिए और वो चुने हुए नुमाइंदे हैं लोगों के डॉक्टर फारॉक साथ उनकी पार्टी के साथ हमें आइडालजिकल डिफरेंस भी हो सकती है लेकिन उनुने जो चुने हुए नुमाइंदे है और वो ये बात कह रहे है कि जुमू किश्मीर में शांती लाने के लिए जुमू किश्मीर की समस्या का हल गोने के लिए ये अन्यवारी है कि हमें जो भी इसमें पाकिस्तान है जुमू किश्मीर के अवा में उनसे बात करनी चाहिए तो मुझे लगता है कि जब यहां पर लोग वाइलन्स पे टेटिक रिकोस्ट वाइलन्स अगर इन हाल आतों में कोई भी हाँ पर ऐसी आवाज जो ये कहती है कि बाद चीज से समस्या का समाधान हो मुझे लगता है देश हित में ये है कि आप सब लोगों को बारत सरकार को या मीडिया के जो भी लोग है आपको इसका स्वाधत करना चाहिए कि कश्मीर में कोई कहता है कि बाई ये बंदूख से मसला हल नहीं होगा ये अल्टिमेटली ये मसला बातचीत से वारता से और इसमे कुई rocket science मैं involved नहीं है आप मैं मुकमल कर रह radar किस्वे कोई rocket science involves नहीं है कश्मीर का हिस्सा उनके पास है अगर आपको इस मस्या को सूल नेटरं में उसका मतलब हुआ, इन्होंने एक ऐसी बात कहे, जिम्दराना बात की, कहा कि क copyright काने का मतलब यह है, कि यहां पर केवल वारता ही एक विखलप है, डायलोग लीज़ रेजलूशन, I am not saying, history is witness to the fact, ultimately dialogue is the way for एमद आयाज जी, अगर हम फारुक शाब का ये ले लेंगे कि बातचीत नहीं करेंगा